हेलो गाइस, आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लाए हैं। इस सेशन में हम लोग एजुकेशन से संबंधित जो भी न्यूज़ न्यूज़पेपर में होती है वो सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ हम लोग डिस्कस करते हैं। अगर आपने ये सेशन देख लिया तो आपको कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसमें आपको सारी जो है न्यूज़ आपको मिल जाते हैं। तो हम देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करेंगे अपनी न्यूज़ को। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारी लेटेस्ट अपडेट मिल सके इस चैनल के माध्यम से। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आज की पहली न्यूज़ की तरफ। तो अगर एक बात बताएं, जो भी बच्चे बीएड वाले छात्र हैं, अगर उन्होंने हम लोगों का telegram group अगर ज्वाइन नहीं किया तो मैंने नीचे लिंक दे दिया है, जरूर बीएड वाले बच्चों के लिए वहां पर telegram group है, बहुत सारे बच्चे आपका वेट कर रहे हैं, जाइए ज्वाइन हो जाइए ताकि आप लोग भी चैट वगैरह में आप भाग ले सकें, वहां पर बातचीत रख सकें, बच्चों से बात कर सकें, आपकी यूनिवर्सिटी के कितने लोग हैं, इन सब पर आप बात कर सकें। तो चलिए हम बात करते हैं आज की पहली न्यूज़। पहली न्यूज़ जो है ये बीएड को लेकर के, जैसा कि मैंने कल शाम को भी वीडियो बनाया था कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी ने जो है बीएड फर्स्ट सेमेस्टर के लिए अपना परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर दिया है। जिन बच्चों ने कल शाम वाली वीडियो नहीं देखी थी वो देख लें, ये आपका जो है सब कुछ दिया गया है। 10 अगस्त और 12 अगस्त दो तीन पेपर है और सिर्फ दो ही पेपर को होगा आपका, 3 बजे से 4:30 बजे का इसका समय होगा। तो जिन लोगों ने शाम की वीडियो नहीं देखी थी वो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है, और अपना जो है जाने रहे कि हाँ मेरा पेपर जो है 10 अगस्त और 12 अगस्त को है। किस किस सब्जेक्ट का पेपर होगा ये भी आप देख लीजिए। चलिए अगर हम बात करते हैं दूसरी न्यूज़ जो है वो UP triple S C PT को लेकर के है। आप सभी लोगों को पता है कि पीटी का आवेदन जो है बंद हो गया और बहुत से बच्चे अभी भी जो हैं चाह रहे हैं कि आवेदन की जो तिथि है उसको बढ़वाया जाए और सारे बच्चे जो हैं धरना भी दे रहे हैं, ज्ञापन भी दे रहे हैं और साथ साथ में अब जो है कोर्ट केस करने की भी मांग कर रहे हैं। तो जब भी होगा वो तो आपको अपडेट की जाती है। साथ में ये जो न्यूज़ निकल कर आई है कि यूपी में 3000 केंद्रों पर होगी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा, तैयारी में जुटा आयोग। यानी कि यूपी में 3000 जो है, आ, सेंटरों पर पेपर होगा और ये भी देखने को मिलेगा कि जो हमारा सेंटर बनेगा वो आपके होम डिस्ट्रिक्ट में बनेगा ताकि आपको ट्रेवल ज़्यादा ना करना पड़े। लिखा है UP triple S C PT exam 2021 Uttar Pradesh सरकार की सेवाओं में समूह गा की भर्तियों के लिए पीटी सभी जिलों में कुल 3000 केंद्रों पर आयोजित करने की तैयारी है। परीक्षा के आयोजन की तैयारियों के सिलसिले में यूपी ट्रिपल एस सी के अध्यक्ष और सदस्य बैठक शुरू करेंगे, ठीक है। तो बैठक शुरू हो जाएगी क्योंकि अब पेपर में भी ज़्यादा समय बचा नहीं है। 20 अगस्त को पेपर है, मान के चलिए एक महीना 10 दिन हम लोगों का और तैयारी करने का मौका मिलेगा, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करिए। चलिए, तो अगर आपको तैयारी करनी है तो मैं आपको बता देता हूँ, एक टेस्ट सीरीज आप लोग ले लीजिए, बिल्कुल फ्री है। चलेगा तो UP triple S C PT की जो एग्जाम डेट है वो घोषित हो चुकी है, लेकिन आप लोगों के लिए खुशखबरी ये है कि Oliveboard जो है एकदम फ्री ऑनलाइन mock test दे रहा है और आपको इसके लिए कुछ करना नहीं है। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दी है, जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करोगे मैं दिखा देता हूँ कैसे आपको फ्री mock test मिल जाएगा। चलेगा तो जैसे ही आप, अ, लिंक पर क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। इसमें आपको ईमेल आईडी, पासवर्ड और इंटर मोबाइल नंबर, जैसे अपना मोबाइल नंबर, पासवर्ड और ईमेल डालोगे, आपका कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। चलिए तो रजिस्टर करने के बाद आपके पास कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको फ्री जो है UP triple S C PT का mock test मिल जाएगा। आप लोग जाइए देखिए कि आपका कौन सा पॉइंट स्ट्रांग है और कौन सा पॉइंट वीक है। समय बिल्कुल भी नहीं है, एग्जाम डेट आगे आ चुकी है, तो तुरंत ही जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बिल्कुल फ्री है, कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है, तो तुरंत जाइए, जरूर लीजिए, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स।
चलिए गाइस, तो हम लोग बढ़ते हैं अपने अगली अपडेट की तरफ और अगली अपडेट जो है यूपी बोर्ड परीक्षा परिणाम को लेकर के है और ये बताया जा रहा है कि जो यूपी बोर्ड का परीक्षा परिणाम है वो 15 जुलाई या 16 जुलाई को आ जाएगा। लिखा है यूपी बोर्ड परीक्षा का परिणाम 15-16 जुलाई तक जारी हो सकता है। हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट परीक्षा के लगभग छप्पन लाख परीक्षार्थियों का परिणाम जारी करने की बोर्ड की ओर से तैयारी अंतिम दौर में चल रही है। बोर्ड के सभापति एवं निदेशक माध्यमिक शिक्षा विनय कुमार पांडे ने हाई स्कूल इंटरमीडिएट परीक्षा का परिणाम पंद्रह अथवा सोलह जुलाई तक घोषित करने की बात कही है। तो ये जो है बहुत अच्छी खबर है कि इन बच्चों के परिणाम आने वाले हैं और कहीं ना कहीं जो हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के बच्चे होते हैं ये अपने रिजल्ट के लिए बहुत बेसब्री से इंतजार करते हैं। तो अगर आपके भी घर में अगर कोई बच्चा है जो हाई स्कूल इंटर में है तो प्लीज़ उनको बताइए, या आप ही हाई स्कूल इंटरमीडिएट में हो तो आपके लिए अच्छी खबर है। और सभी बच्चों को बताइए कि आपका रिजल्ट जो है पंद्रह सोलह जुलाई तक आ जाएगा। आपके रिलेटिव में कोई है तो उनको ये वीडियो जरूर शेयर करें। चलिए बढ़ते हैं अगली अपडेट के साथ। तो अगली अपडेट जो है tgt pgt को लेकर के है कि tgt pgt मंडल स्तर पर कराने की मांग की है। tgt pgt की परीक्षा मंडल स्तर पर कराने की मांग की गई है। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के अध्यक्ष को भेजे पत्र में जिलों में परीक्षा कराने पर धांधली की संभावना बढ़ने की आशंका जताई है। आशंका जताई है कि सभी जनपदों में परीक्षा केंद्र होने से प्रदेश में सक्रिय नकल माफिया गिरोह के लिए धांधली, पेपर लीक व सालभरों के माध्यम से सेटिंग आदि आसान हो जाती है। जैसा कि आपको पता है कि शासन ने कहा है कि tgt pgt की परीक्षा डिस्ट्रिक्ट में करवाई जाए, लेकिन जो है जो यहाँ पर मंडल अध्यक्ष हैं या युवा मंच अध्यक्ष की बात करें तो ये लोग ये कह रहे हैं कि नहीं, इसको डिस्ट्रिक्ट वाइज ना करवा के इसको मंडल वाइज करवाइए, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट में जो है धांधली के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। अगली जो न्यूज़ है वो है जेई भर्ती पेपर वन की उत्तर कुंजी अपलोड करने के लिए। तो एसएससी जेई की जो है उत्तर कुंजी जो है दो हज़ार बीस पेपर वन की उत्तर कुंजी जो है बुधवार को चार बजे अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। तो अगर आपने एसएससी जेई के आंसर की नहीं देखी है तो आप जाकर उसको देख लीजिए, इनकी वेबसाइट पर दे दी गई है। उसके बाद बढ़ते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। तो ये भी tgt pgt को लेकर ही न्यूज़ है। हालांकि ये जो न्यूज़ थी हम लोगों की, ये हमारी हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की थी और ये हमारी अमर उजाला न्यूज़पेपर में, तो दोनों में वही बात की गई है और दोनों में लगभग बात अलग है, क्योंकि यहाँ पर यह कहा गया है कि मुझे मंडलों में पेपर चाहिए और इसमें जो है केंद्रों के ब्यौरे के बारे में बात किया गया है कि केंद्रों का ब्यौरा ले रही है माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड। उसके बाद अगली जो भर्ती, एक बहुत बड़ी भर्ती जो आंगनबाड़ी भर्ती में चल रही थी, उसमें जो है इस समय ब्रेक लग चुका है, रोक लग चुकी है। किस कारण से लगा है उसको भी हम लोग देख लेते हैं। लिखा है आंगनबाड़ी में चल रही तिरपन हजार कार्यकर्त्रियों व सेविकाओं की नियुक्तियों पर ब्रेक लग गया है। लगभग डेढ़ दर्जन जिले ही आवेदन पत्र ले पाए हैं, जबकि बाकी जिले अभी आरक्षण की स्थिति साफ होने का इंतजार कर रहे हैं। शासन से भेजे गए पत्र में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का आरक्षण को लेकर प्राविधान नहीं किया गया है। वहीं बाकी आरक्षण की स्थितियां भी साफ नहीं की गई हैं। बाकी जिलों ने शासन को पत्र लिखकर पूछा कि ज़्यादातर जिलों में एसटी वर्ग के लोग उपलब्ध नहीं हैं, लेकिन आदेश में एसटी की जनसंख्या न होने पर एससी से पदों के भरे जाने के बारे में कोई दिशा निर्देश नहीं दिया गया है। वहीं परियोजना स्तर से पहले से एससी ओबीसी कोटा अपूर्ण होने की स्थिति में नए केंद्र में, यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये भर्ती में इसलिए ब्रेक लगा क्योंकि कुछ चीज़ें आरक्षण को नहीं क्लियर हैं। जैसे जो ईडब्ल्यूएस वाले लोग हैं उनकी यहाँ पर कोई प्रावधान नहीं दिया गया था। दूसरा ये कहा गया कि जहां पर एसटी वाले छात्र नहीं हैं वहाँ पर क्या किया है। जैसे मान लो कुछ सीटें एसटी की हैं और एसटी वहाँ पर किसी भी डिस्ट्रिक्ट में या किसी भी गांव में एसटी का कैंडिडेट नहीं है तो उनकी जगह पर किसको भरा जाए, ये चीज़ जो है किसी भी नोटिफिकेशन में नहीं दी गई है, इसीलिए कन्फ्यूजन है। तो बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट ने जो भेजा है शासन को कि बताइए क्या चीज़ें हैं, कैसे हो सकती हैं, उस जगह पर क्या किया जाए, तो अभी बहुत सारी कन्फ्यूजन है, इसलिए रुकी है। तो कुछ दिनों में फिर स्टार्ट हो जाएगी। और कितने जिलों में विज्ञापन जारी हो चुका है, जिसमें आजमगढ़, गाजियाबाद, जौनपुर, लखनऊ, कन्नौज, ललितपुर, प्रतापगढ़, प्रयागराज, संभल, सीतापुर, सुल्तानपुर, वाराणसी, सोनभद्र, हाथरस, अलीगढ़, सहारनपुर और रामपुर, इतने डिस्ट्रिक्ट में जो है अभी जो है जारी हो चुका है विज्ञापन नोटिफिकेशन। जिस डिस्ट्रिक्ट में नहीं आया है, जैसे ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी सारी डिस्ट्रिक्टों में ये फॉर्म आना है। सभी लोग अपनी तैयारी करते रहें, जिनको भी आंगनबाड़ी आंगनबाड़ी में सहायिका और कार्यकर्त्री पर अपनी जो है जॉब लेनी है उनको, उनके लिए। तो इतनी सारी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ थी, आप लोगों को उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छी लगी होंगी ये न्यूज़। तो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आप एक अच्छी अपडेट डेली मॉर्निंग में या फिर दोपहर में जब भी कोई अपडेट आती है आपको इस चैनल के माध्यम से बिल्कुल सही और ऑथेंटिक न्यूज़ दी जाती है। तो सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल, बिल्कुल ट्रस्ट है, आंख बंद करके सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।